जितने भी मुझा लेगा उनको बता है ये अगला करदा तो देनी पारें इनके उपर और विनमेसमेट करना वो हमारा सिधा सिधा वेस्टी जाएगा और इसलिए वो इंडिया को बार बार इसलिए बुलाते हैं क्योंकि इंडिया अपने मुलक को समाल के रखने मेला है उनके म अब पॉलिटिक्स अपने मुलक की अपने पनी होती है लेकिन वो इस पॉलिटिक्स में हमारा जो रोल है वो इंटरनेशनल लेवल पर बिल्कुल नेगिटिव है आपने बात की इंडिया या उनके प्राइम नीसर या उनकी लीडर्शिप सकता हूं एक्री कर सकतो मेरा स्व अपने मौलिक में गई है इंडिया जिमेदारी तो खैर यह विरूनी ताक्तों की है यह जो गहर मुलकी एजन्सियां वो इसलिए से गरम है कि पाकिसान के इंटरनल हलात जो हैं वो थोड़े से मायूस कुन है इस वज़ए से इस मौके का वो फादा उठा रहे हैं कि इनको मरकिसान की सब्सक्राइब है अमेरिक और यूएस उसका इसराइल का लिया फिर इंडिया को ले आए अच्छा ये बताएं इंडिया को इसका फाइदा क्या होगा और सैकंड ली ये अटेक बलोचिस्तान में ही क्यों करवाए जाते हैं ये लैट्स पोज अगर इंडिया ने बलोचिस्तान में टेक रुए तो लोहुर में क्यों नी करवा दे ते वो गुजराईवाला में वो इस्लांबाद में क्यों एक रुए तर्व भाए था, मैं अवाम तो गरीब है यार पाकिसान की तो छे क्रोड की मैंने की टिकर दे रहे हो तो अवाम कहां से करीद रही है मैं ये कहना चाहरा हूँ कि हम यूथ के जितने भी जनरेशन में उनमें जोश भी आ बला भी आ लेकिन ये लीडर्स की डेमो क्रेटिकल बाते हैं कि हम आने के बाद यूथ को उपर लाएंगे इसी कंडिशन में हम दुनिया के साथ चल पाएंगे बेसिकली पाकिस्टान जो है ना उसकी एक सिचुएशन जो तीन वो घर के बराबर होती है घर में एक ही सरवरा होता है जिस गर में हर बंदा खुदमक्सार हो जाएना तो उस गर की बनियादे तोटती है यह पाकिस्टान की सिचुएशन इस वक्त इतनी खराब होई हुए यह इतनी ज्यादा पार्टी दुए हुए है पता ही नहीं लगता कौन पॉजिटिव जा रहा है कौन नेगिटिव है कौन सही है कौन गलत है हम तो खुद इस सिचुएशन में भस गये हैं माइक पर जो भी आता हूँ इतने बड़े बड़े वादे कर देता है इतनी बड़े बड़े कस्में खा लेता है और फिर बाद में जब जब जबाती नारे लगाते है नौर्मल भाम जो होगी है, हमारी जो मतलब जूथी हो गए ओगे हैं, उनका यूज कर लिते हैं, उनको बीच में डालके, उनसे में ही तोड़फत कर दम है, मैं ये सोच का रहाँ होता हूं कि अपने मुलक की फला के लिए हम अपने मुलक को इत्बाह कर रहे हैं हमें ये नहीं समझ जा रही है हम किसका साथ दे किसका साथ ना दे ठीक है इस तेम पब्लिक ओवराल कन्फियूज है अगर बात करें अभी जी सेवन की मीटिंग होने जा रही है जी सेवन के मैंबर हैं उनके लावा इंडिया सेवन मैंबर नहीं है लेकिन फिर भी उनके प्राइम निसर को इनवाइट किया गया और एक दफानी चार पांच दफानी उइनवाइट किया गया क्या समझते हैं आप कि कैसे ये पाकिस्तान भी international level पे अपना एक image बेहतर कर पाएगा हम भी फखर से यह कहने वाले बनेंगे के भाई हम infrastructure के उपर काम कर रहे हैं हम development के उपर काम कर रहे हम आपस में नहीं लाड़े जैसे कोई neighbor country है इंडिया है या कोई भी बिक तो मसला असल यह है ना कि हम development की तरफ तो जाई नहीं हम सिर्फ तबाई की तरफ जा रहे हम लड़ाई की तरफ जा रहे हम दूसरी कंट्री के तरफ देख ही नहीं हम उनको कॉपी करने की कोश्च करते हैं कि अगर वो अपने मुलक में तरक्की करने तो हम चलो उस जैसा नहीं कर सकते तो उसके थोड़ी बहुत तरक्की कर सकते हैं बस वही तो हम नहीं करते हैं बड़ी-बड़ी मुल्टिनेशनल कंप्रीन हैं वो सोचेंगी हम पाकिसान में जाके इन्वेस्मेंट करते हैं तो हमारा पैसा भी डूपेगा और हम भी हमारी जान की भी कोई गरंटी नहीं है वह इसलिए ना मुलक को हमारे सियासतदानों ने मकुरूद इतना कर दिया हुआ है कि उनको पता है और प्लिटिक्स अपने मुलक की अपनी पनी होती है लेकिन मोष्पॉलिक्स में हमारा जो रोल है और इंटरनेशनल लेवल पे बिल्कुल नेगीटिव अपने बाद की इंडिया आउनके प्राइम निजसर्यान की लीडरशिप अपने क करोड पंतालीस करोड ऐसे ही है हमारी अबादी अभी लेटेस्ट जो सर्वेय हुआ उसके मताबिक 24-25 करोड है हम 24-25 करोड को नहीं संभाल पाए वो इतनी बड़ी बादी को कैसे संभाल रहे हैं कैसे ड्वेलपमेंट की तरफ लेके जा रहे हैं कैसे उनका इमेज को के चलेगी यहां दस लीडर हैं दस लीडरों ने अवाम को 24 करोड को बांट के रखा वहां वहां की दुश्मन होई पड़ी है वह एक दुसरे का साथ देने को तैयार ही नहीं है हर किसी को लूटने की पड़ी है इदर से अगर गॉर्मिंट रेट पांच रपर चीज का ब जैसे अभी अगर बात करें जो मैचीज होने जा रहे हैं वर्ल्ड कप की बात करें एशिया कप की बात करें यहां से हम कहते हैं हम इंडिया नहीं जाएंगे वो कहते हैं हम पाकिस्तान नहीं आएंगे उनका स्टांस यह है कि हमारा क्या स्टांस होगा वहां हमारा ना जाने उनके क्रिक्टर वो भी इंडिया के क्रिक्टर महफूज हूँ देखें इसमें हम अपने किसी एक लीडर को नहीं देख सकते जो बंदा जब तक वजारत में हैं तब तक गॉर्मेंट के आइन के मुताबिक उसको स्कूर्टी प्रोवाइड की जाएगी लेकिन अब बगर एक वजीर ही नहीं रहा तो फिर उसको स्कूर्टी अगर वो जाके केस करेगा कि मुझे मेरा जानी नुक्सान है तो फिर दी जाएगी अगर वो वजीर आदम नहीं है तो उसको स्कूर्टी क्यों दी जाएगी और दूसरा बात वो तो अपने पे खुद भी अमला कर वा सकता है कि इस जते बंदे कोई आगे कह सकता है कि बाई जनाब मेरे पे अमला कर दो वो तो नहीं ना माना जाएगा अजन्सिये भी इसमें शामिल हो सकती है मैं सकता हूं एक्री कर सकता हूं मेरा स्वाल यह है कि इंडिया का बिल्कुल गलता है पिछले जनों वेस्टन डीज इंगलेंड की टीम आई है मैं अच्छे तरीके जए खेल के और जीत के और सही सलामत अपने मौलिक में गई है इंडिया जो है ना इंडिया वो सिर्फ पर वर्सीज रखती है जानबूट के इमेज हमारा खराब भी रहे यह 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 लो यह लोग यह यहां पर आउट साइड कंट्री जोग जो ऑलाओ हैं और वह पड़ते हैं और उनको उनके राइट बराबर के मिलते हैं जब हम स्टूडन का इतना ख्याल र यहां पर सूमालिया के स्टूइंट पढ़ने आते हैं नहीं कुछी हैं इस हैं जिन पूल सभी करें तो यह लाओ कि एक भी तो आप education करएंगे लोग वह लोग यहां पर आगे कहते हैं तो पाकिसान का ही से निया भाई गिलोगत वाले कहते हैं गिल्कित ये कुछशिना बोलनेते हैं और वो कुछाइब कि नहीं हैं। क्योंकि उनका मैंड़ सेट इसा सबना जिए होगा है। मैं जरी चूई बताता हूं कि आपके लाहुर में जैसे कितनी ड्यूल्पमेंट है। उनके इलाके में कोई ड्वेल्प्रेंट नी है वो कहते हमें अपमारा हग दें उनको पानी साफ नी मिलता उनको इलेक्रिसिटी नी मिलती स्लाव होजे वहां पर आपको इंतिजाम करने के लिए यहां पर कितने केम्प लगाते हैं मेरगाल है गिलگित के स्टूडेंट थक्राइद से पात हुई इसने बोला वहां पर स्कूल तो हैं लेकिन टीचर नहीं है वहां पर हुूपिटल ऍभूना बाहर दू 내가 लोहौर में आपको बताता हूं गौर्मिंट इस से ज़्यादा और क्या करें कि आपको फाइनेंशल स्पोर्ट करती है आपको फंड्स देती है आपको फ्री एड़ुकेशन देती है इरिया स्पोर्ट के बचे यहां पाद जॉप भी आपको लाओ करती है सेल पे होगा सो में से तक्रीबान कुछ 10-15 परसंट होंगा जो सेल पर पढ़ रहे होंगे 95-85-87 परसंट बचे उस पर पढ़ रहे हैं आप इस बारा से एगडरी करते हूं पंजाब यूनिवरस्टी में भी बहुत बड़ा कोटा है घिल्गित के लोगों का किश्मीर के लोगों का लेकिंट अगर थोड़ी इसी प्रैक्टीकल बात किजिए लांग टर्म पॉलिसी की बात कीजिए यही यूनिवरस्टी अगर ह एकष्ड होए हूं और यहां पौई अगर कोई अच्छा आएगा अगर कोई लेक्शन होंगे तो कोई वैसी बंदा आ जाएगा अगर चोधरीयों के बेटे जो हैं वह सीटे मिल जाती हैं उनको बागियों को नहीं के बात करके और हमने बाधा जो so class की थी वहीं ठी और हम आपस में लड़ रहे हैं गिलगीत वाले पंजाब वालों से पंजा लुचीस तान वालों से बात व्लोकों से वालों से अनुची नहीं हैं अपने इमज को क्रेक्ट करेक्ट करना चाहिए अपने मुलक के साथ लोयल होना चाहिए ठीक है और अपनी जो इसलामी एकिता महत है उनको पूरा करें और अपने हख अपने तक र millenn judicial को हख उनको दें और अपने मर्दी से मंगाए वगैरा ना करें कहने लगे यार वो बोल गया चले खैर अच्छा लगा इंसे बात करके और आप लास में कुछ कहना चाहेंगे कि कैसे हम आपस में यह लड़ाई बंद करेंगे और नैशनल लेवल पर इमेज बहतर होगा हम इंडिया को देखते हैं जब भाई हम एक दुसरे को बुड़ा कहना खत्म कर देंगे सबसे बड़ी बात यहां मैं यह नहीं सही यह कहता है यह नहीं पर पिटी यह लगते हैं नूलिंक नहीं सही अब मैं एक चीज़ जानता हूं पी मुझे याप यह बात बताएं कोर कमांडर के घर गुस गए हैं फोजी लोग यहां में ऐसे खरे हुए हैं क्या फोजीयों को ज्यादा नहीं है कि उनको पक्रें और जो मोर उठागे लेगे हैं आज वो पकड़ा गया काल रात को यह कैसे हो गया लेकिन को एक चोटी सी बात ब मिलके यानि के हम टील्प पीटियाई और पीम यमल वन की बात करते हैं को हो आपस में मिल जूकर नहीं रहते हैं हमारे यानिके सरबराइब उनको मिल जू जूकर रहना चाहिए ताकि हमारे नजाम जो है वो अच्छे तरिके से लगे उनके फालवर्वर्डान वो भी मिलकर और दूसरी बात इसी में इसी बाथ की उलास की चोटा से यूनर्ट होते हैं कहते हैं क wiping इस्थे कर तक वे चार साल कि जिंद्गी है लेकिन Okay पक्र आपकर आपके साथ चलना है तो वह लोग आपस में रहतें नहीं हाँ और में आखर मैं शिछ इतना करें करें आप लोग ने आगी आना है और आप लोग अच्छा परफॉर्म करें जो आर्मी के अगेंस्ट होने की अवाम और पॉब्लिक उनसे यह रिक्वेस्ट होती है कि आर्मी जो है कि पर नी सकती कुछ रूल को भी अकल है कि हम किसी आम शहरी को किसी ब्रेन वाश होके आए और हमला करें वो कभी भी उसको सीधा शूट आउट करके गोली नहीं मारेंगे उन्होंने भी फैसले करने हैं अपने आईन के मताबिक करने है अच्छा यह जो डिसकेशन हम कर रहे हैं देखें और यह पाकिसान की यूथ है और कितनी मोटिवेशन रखती है यह डिसकेशन हमे जैसे बाकी सारे मलकों को अपनी तरफ नजरें उठाने नहीं देती तो आपको जियार गुसने क्यों दे रहे हैं उस गुसने की वज़ा है उन्होंने इसलिए आपको कुछ निंगा है कि आप लोग हमारी शेहरी हो आप लोग की इसलिए उनने कुछ नहीं और नहीं कहा कि आप लोग उनके ही शेहरी हो आप वो आप कहीं मुहाफिज हैं एक चीज और भी मैंने नोट किया जब से ये वाक्या पेश आया है जनाहूस वाला कोर कुमांडर के घर वाला मैं डेली इंटर्व्यूज करता हूँ आपने शाद देखा ही हो मुझे कहीं पे तो तब पहले सब ये कहते थे पीटीए के साथ हैं हम ये करतेंगे वो करतेंगे इस वाकिया के बाद उन्होंने पीटीए को जोड़ दिया इससे बात कर रहा हूं वो यही कह रहा है घल्ट हुआ कहीं डार तो नहीं गे बाद सुनें बाद सुनें सो में से सो में से तकरीबन कोई 30 परसन अवाम उसके साथ है लेकिन मैं एजा यानिके शेरी को देखें मैं किसी भी जमाद को स्पोर्ट नहीं करता ना मैं लेकिन एक एक शक्स है की हैसियत से ना मैं इम्रान खान को बहुत लाइक करता हूं वह इसलिए लाइक करता हूं मेरी डिग्री फीजिकल एजुकेशन से है वह इसलिए मैं उसे लाइक करता हूं देखें सारे चोड तो वही ह सारे देखें खाल्फन का थहां था मेरे कंसाइब झाझने कि मेरे लोग अभी दूद पी रहें जिन्हों मुझे गूट डालने हैं आख ईकर 20 avenues इन इत् साइब था क्षांसाब ने कहा था कि मैं अवाम को उपर लेकि आओंगा ठीक है मानता हूँ अवाम तो गडिब है यार पाकिसान की तो छेग रोड की है मैंने की टिकर दे रही है तो आवाम कहां से गडि़ रही है मैं ये कहना चाहरा हूँ कि हम यूथ के जितने भी जनरेशन में उनमें जोश भी आ, बला भी आ, लेकिन ये लीडर्स की डेमोक्रेटिकल बाते हैं, कि हम आने के बाद यूथ को उपर लाएंगे, तो इमरान खान से भी मैं बड़ा डिसिपॉइंटेड हूँ कि उन्होंने य क्रेंज करके यूथ को आगे लाएं ताकि हमें बैन की मसला तो यह है कि जब यूथ आगे आएगी तो बैन खतम होगा ना, हम अपने राइट्स का सही यूथ करेंगे तो हमारे बैन खतम होंगे, वो ही लोग जो पिछले 50 साल से खुमत करते आ रहे हैं, वो अपनी बे तु क्रें लामा खादिम सेहने जी जिसाब, इसलामबाद में इन लोगों के साथ कहा था, कि आप हाई कोड के फैसलों को रद करने वाले कोन हो बैई, कोन हो और मैं तो इसकी जादर नहीं दूँगा कि हाई को रद किया जाए और यह वही खांसाब हैं जिनको हाई को ने फैसले कि हैं सुप्रीम को फैसले की हैं और यह कह रहे हैं हम तो किसी सुप्रीम कोड को नहीं मांते बहुत है मैं टीलपी का स्पोर्टर उलामा खादिम सानवीज का दस साल रहा हूं यह हैं मैं इसलामबाद में लो शैलिंग भी हुई हमारे पर हमने सीधी गोलिये भी खाई हैं और अपी ने निकुना का रहा हैं तो से लोगों की लाश्य उठागे अपने मिम्बरों की उस कंटेनर से डाल ली हैं क्या हमारे साथ वो बाई नहीं थे वो किसी मां का बैटा नहीं था वो किसी बैन का भाई नहीं था से यह मुस्लमान ही थे जब पाकिसान में अपस में लढ़ाई होती है तब हम बूल जाते हैं कि भाई और पाकिस्फियूं के वाई कोड़े में तब घर कर फैसले में अब तब हैं कि लिए यह वहां हुआ उसके पीछे कौन था अब मैं यह नहीं कहना चाहरा